पेश है राजस्थान की टॉप सेवन नाइट बुलेटिन। सीएम राहत कोष में विधायकों से प्राप्त राशि जिलों को हस्तांतरित। मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा, लॉकडाउन में कर्फ्यू की सख्ती से पालना हो। मधुमक्खी पालकों को मिलेगी मूवमेंट की अनुमति। कोरोना के डर से मजदूर ने की आत्महत्या। केरल के बाद राजस्थान में हुई सर्वाधिक जांचें। जयपुर में फंसे चार विदेशी नागरिकों को दिल्ली पहुंचाया। खाद्य सचिव ने कहा कि आवश्यक खाद्य वस्तुओं की आपूर्ति नियमित रूप से हो। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधायकों द्वारा कोरोना महामारी से बचाव के लिए विधायक स्थानीय विकास निधि से मुख्यमंत्री राहत कोष में जमा कराई गई राशि का संबंधित जिलों के उपयोग करने के लिए अभिशंसा जारी कर दी है। कुल 11.84 करोड़ रुपए की राशि के लिए स्वीकृति जारी कर संबंधित जिलों के कलेक्टर के खातों में इसे हस्तांतरित किया गया है। इस राशि का उपयोग जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी द्वारा स्थानीय विधायक के विधानसभा क्षेत्र में महामारी से राहत एवं पुनर्वास संबंधी कार्यों के लिए संबंधित विधायक की अनुशंसा के रूप में किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए राज्य में लॉकडाउन व कर्फ्यू की सख्ती से पालना सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए लोगों को घरों में रहना जरूरी है। गहलोत रविवार को मुख्यमंत्री निवास पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गृह विभाग एवं वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के साथ राज्य में लॉकडाउन व कर्फ्यू की स्थिति की समीक्षा कर रहे। कृषि एवं उद्यानिकी विभाग के प्रमुख शासन सचिव नरेश पाल गंगवार ने जिला कलेक्टर्स को लॉकडाउन अवधि में मधुमक्खी पालकों को मधुमक्खी कॉलोनियों के साथ मूवमेंट की अनुमति जारी करने के निर्देश दिए हैं। गंगवार ने बताया कि प्रदेश से बाहर के मधुमक्खी पालकों की ओर से राज्य के कई जिलों में मधुमक्खी पालन किया गया है। वर्तमान में मधुमक्खी पालन के लिए उपयुक्त फसलों की कटाई हो जाने से मधुमक्खी पालकों को अन्य उचित जगह जाना जरूरी है। कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव के लिए उदयपुर के डबोक क्षेत्र के गीतांजलि इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग में क्वारंटाइन के लिए रखे गए एक मजदूर ने रविवार सुबह आत्महत्या कर ली। यहाँ एक सौ सतासी मजदूरों को आइसोलेशन में रखा हुआ है। राजस्थान स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में छह नए मामले सामने आए हैं और इनमें दिल्ली के तबलीगी जमात से लौटा एक व्यक्ति भी संक्रमित मिला है। राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने रविवार को कहा कि राजस्थान केरल के बाद पहला ऐसा राज्य है जहां सर्वाधिक जांचें हुई। उन्होंने बताया कि रविवार तक ग्यारह हजार एक सौ छत्तीस लोगों की जांच हो चुकी है एवं चार सौ बारह प्रक्रियाधीन है। चिकित्सा मंत्री ने कहा कि रविवार सुबह तक दो सौ दस संक्रमित मरीज चिन्हित किए गए, जिनमें से 25 से ज्यादा उपचार के बाद संक्रमण मुक्त हो गए। डॉक्टर रघु शर्मा ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग की टीमों द्वारा अब तक एक करोड़ ग्यारह लाख परिवारों के चार पॉइंट सात पांच करोड़ लोगों का सर्वेक्षण तथा प्राथमिक जांच हो चुकी है एवं थोड़े से लक्षण दिखते ही उसकी जांच करवाई जा रही है। कोविड 19 के चलते देश में लॉकडाउन के कारण जयपुर में फंसे चार ऑस्ट्रेलियाई नागरिकों को ओला कैब सेवा ने दिल्ली पहुंचाया। कंपनी के प्रवक्ता ने यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के कारण ये चारों विदेशी नागरिक 24 मार्च से ही जयपुर में फंस गए थे, जिसके बाद ओला ने उन्हें दिल्ली पहुंचने में मदद की। इसमें दो महिलाएं भी थीं। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग के शासन सचिव सिद्धार्थ महाजन ने बताया कि प्रदेश में लॉकडाउन अवधि के दौरान आमजन को आवश्यक खाद्य वस्तुओं की नियमित रूप से आपूर्ति में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आने दी जाएगी। उन्होंने आवश्यक खाद्य वस्तुओं की विभागीय अधिकारियों को समुचित व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।